जशको हमारे बीच में कमल शर्मा जी हैं जो की बावपुर जिला के अंदर अभी नवनिर्वाचित सचिफपत पर आसीन हुआ है पीशम शर्मा की यहां के जिला अज्जक्षा उन्होंने इनके उपए कारेबार सोपा है इनसे बात कर लेते हैं सक्रिय नेता है कॉंग्रेस के वरिस कारे करता भी है होई प्रमुक समासेवी बीए इनसे बात करते हैं सबसे बादे तो कमल जी हार्दी छुपकामना है सचिफपत पर आने के लिए मैं भारत टीवी को और राहूल जी को धनेवादेता हूँ के वने मुझे अपने टीवी चैनल पर इस समय मुका दिया बात करने का कमल जी शुरू से सक रहे हैं थोड़ा तर जीवन यात्ता के बारे में बताएंगे के आपने कॉंग्रेस पाइटी के लिए कब कब क्या क्या काम किया मैंने सन ब्यासी में कॉंगर्स जोन की थी एचकेल भगजी के टाइम से में कॉंगर्स जुड़ागा हूँ उसके बाद शील्या जी आई बहुत सारे बिल्ली परदेश अदेक्ष बने जिसमें सिरे गामबाबु शर्मा जी का अउनाम सबसे उपर रहा है आज तक और मैंने उनके कारे काले में बहुत सारे काम किये हैं और रामबाबु शर्मा जी के साथ भी कंदे से कंदे में लागा मैंने काम किया है आज वीपिन शर्मा जी जो कि यहां के तीन बार विधायक रह चुके हैं और हम तो उनको विधायक हम कभी कहा ही ने उनको क्योंकि हमारे बड़े भाई राम बाबु शर्मा जी के सपूत्र भी है और उन्होंने बहुत सारे कारे इच्छेते के लिए किया है और जो आम माधी पार्टी आज दिली के अंदर बैठी है डंके की चोट बागारी हमने ये कारे किये वो कारे किये इन्होंने कुछ नहीं किय बिजली पानी आदा माफ कुछ माफ नहीं हुआ पानी आगर आप माफ कर भी दिया है तो गंदा पानी आ रहे हैं लोगों को पीने के लिए जहर बिला रहे हैं लोग और बिजली के बिल धोका देकर यूनिट बढ़ा कर पैसे कमा रहे हैं ये लोग और जो पानी के मिटरों उन्हें लगाने के लिए बोला है वो तीन कॉम्पनी ने शुद करीया है जींसे इनने पैसा खाकर उन कम्पनियों को वही मिट लगाने के लिए कर grapple मादमी आद्म्धी पार्टी ने स्वरूब भी बतलके रख दिया आदम आदम आदमी को खाना शुरू कर दिया इन्होंने कोई सुख नी दिया इन्होंने आम आदमी को खाने का काम शुरू कर दिया जिस कंपनी को उसको बंद कर देते हैं उससे पैसा खाते हैं फिर चालू कर देते हैं इरिक्षा की बात आई थी बंद करी चालू करें पैसे क प्रदान मंतरी थी तब देली के अंदर पूरे देश के अंदर कांगर्स हतम हो गई थी तब निगम से शुरुआत करे थी आज वही दोर है हर कांगर्सी कारेकरतों को कंदे से कंदा मिलाकर चलना पड़ेगा और निगम में अपनी सकार माने के लिए पूर जोर कोशिश करनी पड़ेगी जनता कांगर्स के साथ आ रही है हाँ जी जी साब से हम परचार कर रहे हैं घर घर जाकर लोगों से मिल रहे हैं आने वाले समय में कांगर्स की बहुत सारी सीटे निगम के अंदर आएंगी अच्छे दिन से मोधी के लिए आ रहे हैं जी उसका पासपोर्ट के प हो गया सुख की शांती बज़री हैं मेरे देश के अंदर मुझे ये बताए जो काम पहले बिना पैसे के हो रहा था आज के अंदर नए मिटर लगवाने जाओ पानी के भी बिजली के बिल सीटराने जाओ वहां भी लोग पैसा खाते हैं जो तीन मिटर ने शू किया है आज म पर नालिया टूटी पढ़ी है एक ये अगताश शेंकर का नाला है जो खजूर के पेड़ वाला इसका टेंडर पास हो चुका है इससे लगवा मेरे साथा डवीन हो गए इसका नाला नहीं बने पारा हैं से कोई कारे नहीं कर पा रहे हैं लोग विजायक तो इलाके में नही तो कि इस लाके को नहीं देख रहा हो अपने 64 वार्ट देख रहा है तो कि वो MP के चकर में है देखने में आ रहा है वेलकम वार्ट की तो बहुत ज़्यादा दूर्दशा बस्ते बस्तर है राहुल जी मैं बारत टीवी के माद्दम से एक बात बताना चाहूंगा जितने भी बीजेपी की सरकार है चाहि ऊपर की है या नीचे की है और दिल्ली में आपकी सरकार है इन ये तीनों सरकारे फेल है और आगने वाले चुनाओं में कांगरेस हता में आएगी और हम दिखाएंगे कारे कैसे होते हैं तो जन्दा को क्या चैसा ना चाहेंगे क्या अपील करना चाहूंगा भाजबा देखी आप देखी अब कांगरेस की बारी है आने वाले चुनाओं में कांगरेस को जिताना हाग कांगरेस का हाथ मजबूत बनाना यही मैरी सबसे प्राफ़ता है